वाइब्रेशन ने केवी दिते मेजरमेंट करवाम आवे छे औने तेनी टेस्टिंग माटे नी धीत तेना माटे कहया किया इंस्ट्रूमेंट आपने उप्योग मा करिये छिये तो तेना विशे आजे आपने विश्तृत चरचा करीशू विशे सवति प्या महित लिये तो वन अलस्टिक बोडिय शुच अस प्रिंग, है शाफ और बीम इस डिसे प्यूलियम पोजिए ने एक्विलिब्रियम पोजिए और अप्लिक एंट अपने एक्सिंग टेंट थे आपने इंस अश्तूमेंट इंस अन्य पोडिए लिए अज़ एटले के इलेस्टिक बोडियो के जेनी अंदर जो हो ओ आँ तो समान्य नीति जह रे इलस्टिक बोडियो बोडियो एटले के स्प्रींग शाप तने बीम पोट नी मूर्स्थिती माहिए अनने आवा किस्दी अंदर तेना उपर जय रे प्रोडियूस थती हुई चे अने जेने कारन बोडी नी मोशन जे चे ते अमुख किस्सा माँ साइक्लिक प्रकार नी हुई चे तो सिस्टम नी जे मोशन जे छे ते साइकलिक प्रकार निवय चे अने आप प्रकार ना elastic deformation ने कार में जे बाहिय फोर्स जे लाग्यों चे अने तेने आधारे जे body जे अथवा तो जे system चे तेमा फेर फार थाए तेनी अंदर जे कोई पना चेंज आवे छे, तो तेने vibration तरीके ओड़कवामा आवे छे, तो vibration measuring instruments are used to know the vibration due to earthquake fluctuating wind velocity on structure or building random vibration due to ocean wave, एटले के vibration ने मापा माटे नी devices अख़ा कोजे साधनों छे तेनों उप्योग, धर्ती कंपने कारणे vibration ने जानवा माटे अथवा तो, building construction building ने अंदर random vibration जे छे, ते थता होए, उप्रान जे कोई पण structure जे छे, तेना उपर हवानी velocity, हवानी जे गती से, तेने आधारे, जे कोई पण fluctuation थाशे, तो तेना आधारे उप्रान जे महासागर अथवा तो ocean जे छे, के थेनी अंदर जे तरंग random ली जोवा मालता होई छे, तो तेने माटवा माटे vibration measuring instrument जे जे ते उप्योग मा लेवाई छे ते बेजिक construction of the vibration measuring instrument, एटले के vibration measuring instrument नू सामाणियरी ते कई री ते रचना सारचना जे, तेमा जोई है तो the vibration measuring process, measurement process start by the sensing the vibratory motion from the vibrating machine of the structure and convert into electrical signal with the help of transducer and pick up तो के vibration measurement करवा माटे जे कई रचना करवा मावेली होई छे तो तेनी अंदर vibrate थता machine मा जी, vibration नी गती जे छे, तेने लई, तेने उपर process जे कई प्रोसेस थती से था है, और त्यार बाद transducer अथवा तो pick up नी मज़द के तेने electrical signal ना स्वरुक मा transform करवा मावे छे अने measure करवा मावे छे the output signal from the transducer which is in the form of voltage or current is too small to record it, तो के transducer नी मदद थी, जे कोई पना output signal के जे voltage अथवा तो प्रवा, current ना स्वरुक मा छे ते एकलू नानू छे, के तेने सामान्या रिते आपडे record करी शक्ता नथी therefore the signal conversion unit is used to amplify the signal from the transducer to the required value, एटला माटे signal converter तेना transducer माथी जे कोई पन कीमत मले छे तेने signal जे कोई पन कीमत मले छे तेना signal वधार माटे अहीं आपडे signal converter unit नो उपयोग करिया छे अने measure करी सक्या छे the output signal from the signal conversion unit is a display on the display unit for the visual inspection this information is recorded and stored into computer for the later use अटले के signal converter द्वारा जे कोई पन output signal जे छे तेने visual display ना unit पर दर्शावा मावे छे अने आ जाडवनी ने record करवा मावे छे के जे थी पाचल थी तेनो वपरास आपडे योग जे रिते करी सक्ये ते बाटे तेने computer नी अंदर डेटा स्टोर करवा मा आवे छे फाइनली ते डेटा केन बी एनिलाइज तो नौ दवाइब्रेशन केरेक्टरिस्टिक अब दवाशीन और स्ट्रक्चर अने छेले मसीन अथवाको स्ट्रक्चर नी वाइब्रेशन नी लाक्षनिक ताओ जानवा मा आटे तेना डेटा आउनो विशलेशन करवा मा आवे छे तेनू एनलीसिस करवा मा आवे छे अने जानवा मा आवे छे आगर जोई एतो कईकिते ही मेजर माइंड ताओ अी काई चे वाइब्रेशन अर् स्ट्रक्चर नंबर बेनी यंदर छे वाइब्रेशन ट्रांस्बीूसर टु पीक अप नेक्ट छे सिंगुनल कनवर्जन युनिट नेक्स डिस्प्ले युनिट एड लास्ट मा डेटा आनलीजिम तो कि एक रमबद्धरी ते साइकल कही रित आगल वते छे ते ही दर्चावम मा आवेली छे तो सवकी पेला वाइबरेटिंग जे मशीन जे छे तो तेनू स्ट्रक्चर अथवा तो ते मशीन ते मा थी वाइबरेशन ट्रांसड्यूसर नी अंदर सीगनल जे छे ते फ्लो थता हो जे एक बेजिक प्रोसेस साइकल छे ते ही आपड़े एक दर्चावम मा आवेली छे कि जे माँ वाइबरेशन नू मेजरमेंट कई री ते शरुवाद थी छेवटना तबक्का सुधी आपड़े पोची शक्ये छे तो होसोथी पेला मसीन जे छे तिया माँ थी ट्रांसड्यूसर नी अंदर जाए छे ट्रांसड्यूसर माथी सिग्नल जे छे ते कन्वर्टर नी अंदर जाए छे कन्वर्टर माथी डिस्प्ले यूनिट नी अंदर जाए छे अन्य डिस्प्ले यूनिट नी मदद थी आगल डेटा ना एनालिसिस माटे सिग्नल जे छे ते ट्रांस्मीट थता होई छे आ प्रमान चे, the vibratory response of a vibrating system can be expressed in the term of the various parameters such as vibrating system मा, vibratory जे कोई response अशे, तेने अलग-अलग मापदन्ट नी अंदर, के अलग-अलग मापदन्ट ना संवर्भ मा दर्शा वामा आवे चे, और आ संवर्भ आ पेरामीटर जे चे ते नीचे प्रमान चे, सवती पेलूचे amplitude अत्वातो displacement, नमबर बे velocity, नमबर थोड एक्सलरेशन, फोर्थ वन इस frequency and ना लास्ट इन्दूस्ट्रेश, तो चोईस ओपेरामीटर इस डिपेंडिंग ओन अब्जेक्टिव एंड फिल्ड अफ एप्लिकेशन, तो कि अहीं जे कोई पन परिमान, जे कोई पन पेरामीटर जे चे, तेनी पसंदगी करती वक्ति तेना काम करवानों उद्देश औने तेना काम करवानों क्षेत्र, परिमानों जे कोई पन आपने वाइब्रेशन माटे उयूज करिये चे, तो तेना केटला प्रकार जे अने तेनी कई रिते केटेगराइस करवामा आवेला जे, तेमा जोई ए तो तेनू क्लासिफिकेशन आप्रमाने जे, ते वैब्रेटिंग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, बेजिकली तरण भाग माँ विब्जित करेला छे, पैलू चे, based on the contact between वैब्रेटिंग सिष्टम नएंस्ट्रूमेंट, एटले के 전ह, वैब्रेटिंग सिष्टम नने इंस्ट्रूमेंट ना, Contact ना आधारे, सौथ depends ज़ बिजु जे छे ते non-conductive बिजा मा जोई है तो based on the requirement of the power power requirement ना आधारे इंस्ट्रूमेंट नू वर्गी करण नी अंदर छे तो चे माँ छे बे भात एक active instrument अने बिजु छे ते passive instrument last one is the based on the method of measurement vibration measure करवानी method ना आधारे इंस्ट्रूमेंट नू वर्गी करण मा जोई है तो तो के indicating tap छे इंस्ट्रूमेंट अत्वा तो recording tap इंस्ट्रूमेंट छे ते नहीं मुख्यत्वे भाग मा वर्गी करवामा आवेला छे तो मित्रो आरी ते vibration measurement करवाना जे इंस्ट्रूमेंट छे तेने वी भाजीत करवामा आवेला छे अत्वा तो वर्गी करवामा आवेला छे हवे मित्रो आपड़े जोईसू vibration measuring मा टे दिन जे कोई device छे अथो तो जे कोई पन मीटर छे तेना वी से तो सामानी रेते जे ढापड़े acceleration mark करवामाटे एक्सलरोमीटर वापड़े छे वाइब्रेसन माटे इसे आपड़े तो वाइब्रोमीटर वीषे च चरचा करवामा यू तो वाइब्रोमीटर और सेंसिमोमीटर जे न एंस्टूमेंट which measures the displacement of vibrating machine or structure नतले के वाइब्रोमीटर अथवा तो सिस्मोमीटर ये के वूँद डिवाइस छे के वूँद साजन छे के जेनी मदद थी मशीन अथवा तो तेना स्ट्रक्चर ना जे वाइब्रेशन ने कराने डिफलेक्शन थाई छे तेनू मेजर्मेंट करवा मा आवे छे तो वेडियस टाइप अब एम्पलिट्यूड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट आर इस फोलो अलग अलग प्रकार ना जे वाइब्रोमीटर छे ते नीचे प्रमाने वर्गीकृत करवा मा आवेला छे जे मा सवथी प्यलू जे छे ते मा जो ये तो स्टाइलेस रेकोर्डिंग टैप इंस्ट्रूमेंट नंबर बे छे सेस्मिक इंस्ट्रूमेंट और सिस्मोमीटर और वाइब्रेशन पिकप थर्ड वन इस अप्टिकल रेकोर्ड इंस्ट्रूमेंट next is capacitance pickup next simple potentiometer and last is mutual inductance pickup मित्र आवेर ते अलग अलग छो प्रकारना vibration measurement करवा माटे ना instrument जे छे ते आपड़े अहीं चर्चा करीशू के जे माँ कई री ते device नी मदद्थी vibration जे छे ते measure करवा मावे छे तो ते अवे आपड़े ही अगर जोईशू जे माँ सवथी पेलू आउसे stylus recording टैप instrument तो stylus recording टैप instrument जे छे ते फिगर माँ जर्सा आवेलू छे के जे माँ एक pointer अथवा तो एक stylus आपेलो छे आएक drum छे आएक मास सेटेच करेलू छे जे स्ट्रिंग लोडेड छे औने आ एक बोडी छे अहीं ड्रम जे छे ते आवी ते रिवोल्विंग मोशन फर्तू रेशे स्ट्रिंग लोडेड छे ते आहीं आपने आपने वाइब्रोमेटर नी मदत्य आपने मेजरमेंट सरवताथी करी सक्या छे अंदर आपने जोएतोर स्ट्रिंग रेकोडिंग इस्ट्रूमेंट मा इत कंसिस्ट अफ ड्रम विच इस रोटेटिंग अब वाइवाई एक्सिस अंद ए स्ट्रिंग इस पिवोटेड एट फलकरम ओ तो अधर एंड आप दे स्टाइलिस ए लिंक इस एटेच विच पिक अप एंड वाइब्रेटरी मोशन फ्रम दे वाइब्रोमेट मसीन और स्ट्रक्चर तो क्या है एक ड्रम छे जे वर्टिकल एक्सिस वाइवाई एक्सिस उपर परिब्रमन करे छे अने स्टाइलस पन फलक मसीन के स्ट्रक्चर नी वाइब्रेटरी मोशन ने पिक अप करे छे तो मोशन बिट्विन जा रोटेटिंग ड्रम एंड लिनियर मोमेंट अप दे स्टाइलर स्टाइलस प्लोट एंड एम्पलिट्यूड अप दे वाइब्रेटरी मोशन अन पेपर वीच इस एटेच टू ड्रम तके जे फर्तो ड्रम चे ते स्टाइलस नी होरिजन्टल मूमेंट चे तेने ड्रम नी उपर जे कोई पन कागल विटेल हूँ ओई चे तो तेना उपर स्टाइलस नी मदद थी वाइब्रेटिंग थती जे मोशन चे तेने मेजर करवामा आवे चे त्या अहिने के नी आपनने पेपर उपर एक इंप्रेशन अथा चाप मला चे तो तेनो एक प्लोट मला चे नी फिक्वंसी जे चे तेने जन्रेट थाई चे अन्ने आरी तेन स्टाइलस रेकोड़ टाइप इंस्ट्रूमेंट नी मदद थी वाइब्रेशन नू मेजर मेंट करवामा आवे चे नेक्स्ट इस सिस्मिक टाइप सिस्मिक टाइप मा आपड़े जेरी ते एक्सलरमीटर नी अंदर उप्योग करिया तो सेम तू सेम आहिया ए प्रमाने पन करी सक्या छे तो सिस्मिक इंस्ट्रूमेंट कंसिस्ट अप दे स्प्रिंग मास डेमपर सिस्टम इन ए फ्रेम और केसिंग which is mounted on the vibrating machine or structure to measure the displacement amplitude of the vibrating motion तो के सिस्मिक टाइप नी डिवाइस ती अंदर स्प्रिंग मास डेमपर सिस्टम आवेली होई छे के जेनी अंदर vibrator machine के तेना structure उपर लगाडवाम आवेली होई छे अने vibrating motion ना displacement ने measure करवामा आवे छे तेना जे vibratory motion ना displacement amplitude जे छे तेने मापवा माल छे तो मास्क M तो मास्क M is supported in a frame or casing by mean of spring having K and dashboard of damper coefficient C तो के एक M मास्क ना frame साथे के spring index अने dashboard damping coefficient C ना मदल थी frame साथे लगाडवामा आवेली होई छे frame of kissing his fasten to the vibrating body so that it vibrate along with the vibrating body thermometer is equivalent to the spring mass damper system having a base or support excitation तो के जे frame के तेने vibrate साथे जोड़ाई छे के जेती vibrating body साथे ते vibrate थई सके thermometer जे छे ते spring mass damper system नी जेम काम करे छे के जे तेना base के तेना support मा excitation धरावतू होई next is optical recording type instrument तो अहीं आपड़े जोवा जे ये तो figure मा दरसा वेला छे एक vibrating body छे के जेना उपर mirror एटेच करवामा आवेलो छे अहीं एक parabolic reflector लगाड़ेलो छे के जे मा थी source उपर light source नी मद थी जे lens उपर reflection थाई छे जेनी असर mirror उपर थाई छे अने mirror नी मद थी reference line जे छे ते rotating drum उपर आवे छे अने आहीं vibration नो measurement करवामा आवे छे तो light source send the light signal to lens to on mirror and the mirror is attached to vibrating body by means of some linkage तो के light source छे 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 ते lens नी मार पके लाइट सिगनल जे छे ते lens अरिसा उपर मोग ले छे अने आ अरिसो आ mirror अमुक mechanism तो mechanism नी मद थी vibrating body साथे जोडायली होई छे the light which is reflected from mirror fall on sensitize film on the revolving drum and loads the displacement of the vibratory motion आतला के जे mirror मा थी प्रकास प्रतिविंबित थाय छे ते revolving drum उपर sensitive film नी असर उपजावे छे अने vibration नी गटी में अहीं displacement करे छे अने आ रीते अहीं आपडे vibration जे छे थे सामानीरी ते measurement करवा मा आवे छे अहीं यहां फीगर मा पड़े जूँओ तो आहीं यह light source lens मा थे दाखल थाय छे त्यां थी के mirror मा जाए छे आ वाइब्रेटीरी बोडी जे छे ते वाइब्रेट थवाने कारणे तेनी असर mirror उपर था से के तो के mirror जे छे ते वाइब्रेटरी बोडी साथे कोई यहीं लिंके जात्वा तो मीकेनिजम नी मिरती जोड है लूचे अटले जे यहां तेना आधारे रिफ्लेक्शन आउसे ते डायरेक्ट रोटेटिंग ड्रम उपर तेनी इंप्रेशन उप जासे अन्य तेना आधारे ज तो के तेमाँ वल्ट मीटर रूटा हूसे साथे को जोड़े लूचे जान्य पर तेनी नी साथे पेरलम ऑल्रम यां रेजिस्टनस जोड़वां म आ्यूचे अन्य वल्ट मीटर नी साथे क्या ते तो मुझा म ड्रम नी जे जे चे ते दर सावे चे तो CCa b वोल्टमीटर, ए बेटरी, एंड रेजिस्टंस, तो के तेमा वोल्टमीटर, बेटरी, आने रेजिस्टंस नो उपियोग करवा मा आवे छे, ए नीडल is connected to vibrating body and it is allowed to slide on the resistance, तो के आहीं नीडल जे छे ते वाइब्रेटिंग बोडी साथे एटेच करवा मा आवेली होई छे, अथ्वा तो तेनी परवानगी आपे छे, ते चेंज इन वोल्टमीटर, ड्यू टू मूमेंट अप दे नीडल, अन्ध रेजिस्टंस, इस रेकोडेड, इस वोल्टेज इस प्रपोर्शनल टू ता एम्प्लिट्यूड अप दे वाइब्रेशन, अतला के रेजिस्टंस पर स्वोई नीडल नीचे कोई हिल चाल छे, तेने कारणे वोल्टेज माँ फेरफार महधवामा आवे छे, औने आ वोल्टेज वाइब्रेशन ना एम्प्लिट्यूड ने समकक्ष होई छे, तो आरिके समान्य ते पोटेंशोमीटर नी मदल, सिंपल पोटेंशोमीटर नी मदल वाइब्रेशन जे छे, ते मेजर करवामा आवे छे, नेक्स्ट वन इस केपेसिटन्स पिककप टैप, तो केपेसिटन्स पिककप माँ आपने यहां फिकर माँ जोई है तो वाइब्रेटिंग बोडी छे, जेने आरे प्रोब नीचे ना भाग एटेज करे लो छे, जे बनने वाइब्रेशन पिककप टैप, वाइब्रेशन मेजरिंग इस्टूमेंट वीच जनरेट एन आउटबूट प्रोपोर्पोर्शनल तो दिस्प्लेस्मेंट अफ वाइब्रेटरी मोशन, तो केपेसिटन्स पिककप ए, एक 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 टिव टैप, वाइब्रेशन मेजरिंग इस्टूमेंट वाइब्रेशन नी मोशन ना डिस्प्लेस्मेंट ना आधारे आउटपूट पे दा करे छे, तो के एरगेप नी अंदर जे कोई पन फेरफार थाये छे, तेना आगर वाइब्रेशन डिस्प्लेस्मेंट नू प्रमाण दर्शावा माटे, आर्सी सर्कीट अहियां आपडे उप्योग मा लेवा मा आवे छे, एंड लास्ट वन इस मुच्यल इंडक्टन्स पिककप, तो के आ हियां वाइब्रेटरी बोडी मा कही रिखे, वाइब्रेशन मेजर करवा मा आवे छे, की मुच्यल इंदर झा जे, तो के मुच्यल इंडक्टन्शन पिककप टाइप, इस अल्सो एटनननन्कॉंतेक्टिग अक्टिव पिककप जे, विच वर्यूसफुल फोरena न्नननननेनिक्नेनिक्न्अ मेटलिक अशावी सर्कीज, तो के मुच्यल Induction, Inductance Pickup जे जे, ए non-contacting active pickup छे के जे, non-magnetic metallic vibratory sapati उपर खुबज उपयोगी छे. The Mutual Induction, Inductance LM, change due to the variation in air gap between the vibratory surface and the pickup. This change, the field due to eddy current in the vibration body, this field opposes the field set up by the primary coil. Output voltage is modulated by the vibratory motion and demodulated output is proportional to the displacement. तो के वाइब्रेशन, वाइब्रेशन वाइब्रेटिंग sapati और तेना pickup वच्चे air gap ने कारणे, जे कोई पन फेर फार थाईचे, तेना आधार, Mutual Induction ना LM जे चे ते बड़लाईचे, तेना थी वाइब्रेशन बोडी ना eddy current ने कारणे, तेनुक फिल्ड जे चे, तेनुक फिल्ड जे चे, एडी current नुक फिल्ड ते पन चेंज ताईचे, आग छेकर, प्राइमरी कोई द्वारा, डिस्प्लेश थता, स्थापी थता फिल्ड नो विरोध करे चे, अने आउट्पूट वल्टेज जे चे, ते वाइब्रेट्टेनी मोशन द्वारा, मोड्यूलेट थाईचे, अने डी मोड्यूलेटेट एड, आउट्पुटना डिस ऄॉस्ताम प्रामान मा अँसे तो बित्रो अहीं वाइब्रेशन आपटे मेजर्मेंट करवा में आएच्छे तेमा कया वर्किंग प्रिंसीपाल उपर काम करे छे तरना प्रकार कऱेतेलीता में कहट में आएच्छे इसट्रूमेंट आपने उप यह उंप्यों रिये